पे छह रन चाहिए भाई। अब्दुल रहमान जी अगेन उनका सवाल है, रोहित भाई Ishan last seven T twenty innings में क्या परफॉर्मेंस है? टी ट्वेंटी में तो ऑर्डिनरी है भाई, दस हमने देखी थी पारी है वहां पर, और आपके नहीं है उस तरीके के परफॉर्मेंसेस।
कुछ नहीं है भाई, कुछ नहीं है। मैं आपको अभी बता देता हूँ पूरी ishan kishan की यहाँ पर कुंडली खोलकर। उनकी जगह पर वही चीज है ना, एक्सटेंडेड रन आप दे रहे हो एक खिलाड़ी को, दूसरा खिलाड़ी बाहर बैठा हुआ है आपका। ishan kishan की अगर आप परफॉर्मेंस देखोगे T20 में आपको कुछ नहीं मिलेगा।
भाई आपको एक्सपीरियंस चाहिए होता है जब आप ट्रेवल करते हो ना different parts of the world, वहां पर जो आपको, जो आपके एक्सपीरियंस बैटर्स होते हैं ना, एक्सपीरियंस खिलाड़ी होते हैं, वो उनको ब-, बड़ा पता होता है, क्योंकि आप यूज टू होते हो उन कंडीशन से।
ishan kishan की एज एन ओपनर अट्ठाईस, अट्ठाईस मैच खेले उन्होंने, 24 का एवरेज है और 121 का स्ट्राइक रेट है, कुछ भी नहीं है, ठीक है।
हम्म
पिछली अगर आप उनकी, बाप रे भाई 50 ही नहीं दिख रहा है कोई, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12 13 पारियां आपको पिछली, ज्यादा ही बता रहा हूं, 14-15 पारियां बता रहा हूं।
इक्कीस, हाँ हम्म
लास्ट 50 उनकी कम से कम 15-18 पारियों पहले आई थी। 54 रन वर्सेस साउथ अफ्रीका, 27 रन बनाए, 15 रन बनाए, 26 रन बनाए, 3 रन बनाए, 8 रन बनाए, 11 रन बनाए, 36 रन बनाए, 10 रन बनाए, 37 रन बनाए, 2 1 4 19 1 6, ये पिछली इनकी 6-7 पारियां हैं भाई।
इनका इक्कीस वाला सीजन बढ़िया गया था। हम्म
क्या करोगे आप इन पारियों का? एज एन ओपनर जब आपके पास भाई विकल्प है, जब आपने यशस्वी जायसवाल को देख लिया, आज मैं वही कह रहा था, लोग तिलक के बारे में कह रहे थे, अरे तिलक को तो खिलाओ, आपको देखना है कि अगर आपको यशस्वी जायसवाल को इन करना है तो in place of ishan kishan in करना है भाई।
बहुत ऑर्डिनरी। चलो भाई हार गए हैं, हार गए हो आप वेस्ट इंडीज की टीम से भाई, जिसको आप देख रहे हो कि सारे फॉर्मेट में आप उनको कह रहे हो कि भाई हाँ
हार गए, टाइटल अपडेट कर दो, थंब अपडेट कर दो भाई। उन्होंने आपके लिए एक साथ एक टेस्ट मैच ड्रॉ खेल गए, चाहे बारिश ही हुई, एक ओडीआई आपको हरा दिया, एक T20 आपको हरा दिया।
आ, बारिश हो गई।
पहला T20 आप हार चुके हो, वेस्ट इंडीज की टीम से हारे हो, अगेन वो टीम जो T20 world cup qualify नहीं कर पाती है, उस टीम के साथ, उस टीम के अगेंस्ट आप बुरी तरीके से हार गए हो भाई। ये 145 रन, भले ही आप 4 रन से हारे हो, लेकिन इस मैच में यार आप कब नहीं थे इस मैच में। अभी अर्शदीप तक ने 2 चौके मार दिए तो आपको लग रहा था आप जीत जाओगे।
मैं कह रहा हूं कि आप इस बैटिंग को प्राइड कर रहे हो, आप कह रहे हो कि रोहित शर्मा और विराट कोहली को अब T20 में नहीं बनता, अब आपके नेक्स्ट जेन को टेक ओवर करना चाहिए। हर बार आपके India में मुकाबले नहीं होंगे, आप केवल आईपीएल खेलते हो।
हाँ
अब आपको रियलिटी बताता हूं, पाकिस्तान के खिलाड़ी हो गए, ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ी हो गए, अफ्रीकन खिलाड़ी हो गए, सीपीएल हो रहा है वेस्ट इंडीज में खेलने आ रहे हैं, पीएसएल हो रहा है पाकिस्तान में खेल रहे हैं, वो बीबीएल हो रहा है ऑस्ट्रेलिया में खेल रहे हैं। आप बस अपने इंडियन, इंडियन विकेटों के शेर हो, रियलिटी यही है और इसमें कोई बुरी बात नहीं है। ये cricket का गेम फुटबॉल एक ही फील्ड पे नहीं होता कि वहां पर कंडीशंस का इतना बड़ा इंफ्लुएंस नहीं होता। सबसे बड़ा इंफ्लुएंस इस चीज का होता है, जब आप उन कंडीशन से यूज टू ही नहीं हो तो आप क्या चाह रहे हो कि ऑल ऑफ अ सडन वहां जाओगे और कर दोगे? अगले साल आप देख लेना, आपको वही विराट कोहली, आपके वही एक्सपीरियंस कैंपेनर्स ही आपको रन करके देंगे, वही एक्सपीरियंस बुमराह आपको विकेट। क्यों यार, एक उसके पीछे बेसिस होता है ना भैया। आप आईपीएल India में खेल के जाओगे, पटाखा विकेटें मिलेंगी, बढ़िया मजा आ रहा है, फिर सीधा वेस्ट इंडीज।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, आपका तो हो जाएगा।
जब आप कंडीशंस को असेस ही नहीं करोगे यही रिजल्ट होगा। आज आपकी बैटिंग कितनी ऑर्डिनरी लगी थी, वेस्ट इंडीज आप पे हावी था इन डेढ़ सौ रनों के अंदर भी, उनके प्लान्स क्लियर थे।
हाँ हाँ आराम से आराम से आराम से।
अकील हुसैन को आप लाए, Obed McCoy left arm seamer left arm orthodox, आपको पता है आपके बैटर स्ट्रगल करते हैं। सूर्य कुमार यादव टाइम नहीं कर पा रहे थे बॉल को, तिलक वर्मा ने इंप्रेस करा अपने डेब्यू में।
सिर्फ तिलक वर्मा ने, उसके अलावा आप देख लो कोई भी खिलाड़ी आपको ऐसा नहीं लगेगा जिसको देखकर आपको बोलना था। अक्षर पटेल के पास इन्हीं रोल्स के लिए तो उन्हें लिया है भाई। मोर ओवर अगर आप देखोगे बैटिंग और बॉलिंग के कॉम्बिनेशन, बॉलिंग से तो उनकी परफॉर्मेंस आ ही नहीं रही है पिछले कुछ कितने समय से।
अरे भैया बेइज्जती की बात है यार, मैं कह रहा हूं कि तुम वेस्ट इंडीज से टेस्ट भी होने चाहिए थे क्या? और अब आपको पता चल गया आप कहां स्टैंड करते हो विदाउट विराट कोहली एंड रोहित शर्मा। फिर आप कहते हो हमें एक्सपीरियंस की जरूरत नहीं है, नेक्स्ट जेन की तरफ आप जाओ, नया अप्रोच चाहिए, इंटेंट दिख गया आपको।
नया अप्रोच चाहिए, यंग यंग प्लेयर्स चाहिए। ये आपके नए प्लेयर्स का इंटेंट भाई, ये आपके सारे के सारे जो
अरे भाई मुंबई इंडियंस गुजरात टाइटंस से बना लेना रन, India के लिए क्या हुआ, क्यों नहीं दिखी वो इंटेंट?
अहमदाबाद में बना लेना
रिपीटेडली cricket खेल रहे हो ना, cricket में आप भी दो तीन साल पुराने हो गए हो, बच्चे नहीं हो, कोई बच्चों की तरह आपको ट्रीट नहीं करेगा। यंग टीम है, हार गई कोई बात नहीं। जिस वेस्ट इंडीज टीम का पता आता पता नहीं है उसको आपने भाई मो-, उसका मोराल ऊपर कर दिया। They are back in international cricket. जिनको नीदरलैंड स्कॉटलैंड मार रही है, जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में बताओ क्वालिफाई नहीं कर पा रही है, इससे बड़ी लानत की बात है।
ना टी ट्वेंटी में ना, ना टी ट्वेंटी में ना फिफ्टी ओवर में यार। आप छह
Millionaires of IPL man, seriously.
छह तीन इक्कीस
Hardik Pandya हमारी तीन टीम बन के ना किसी भी टीम को हरा देगी। दिस इज क्या है ये, किस तरह की परफॉर्मेंस है,
और आपकी एक टीम, आपकी सबसे जो स्ट्रॉन्गेस्ट टीम आप कह सकते हो इस समय पे, वो टीम वेस्ट इंडीज के आगे घुटने टेक रही है भाई।
लानत की बात है ये, आपने बिल्कुल सही कहा।
वो भी एक सौ, वो भी एक सौ उनचास रन पर यार, एक सौ उनचास रन पर। विकेट डिफिकल्ट था तो आप कब खेलना सीखोगे यार डिफिकल्ट विकेट्स पे, आप कब परफॉर्म करोगे?
भाई इसका टाइटल लिखना वाला।